दीप आंसर्ज आपकी समस्या दीप तुर्वेदी के समाधान सर क्या आप जोतिश के बारे में अपनी राय रखेंगे? क्या आप जोतिश में मानते हैं? पुराने समय में तो जोतिश और आईरवेद को मिला कर भविश्य गनना की जाती थी और शारिरीक बिमारियों का इलाज भी किया जाता था आप कैसे कैसे सवाल करते हैं? और कहां कहां से जानकारी ले आते हैं? मेरबानी करके ये जोतिश और ये बेकार की बातें मुझसे तो नहीं करने तो अच्छा है और आप भी इन जमेलों में ना पढ़ने तो अच्छा है ये हारे हुए और ठके हुए लोगों की बाते हैं जो डर गए हैं जो ना उम्मीद हो चुके हैं जो घवरा रहे हैं और कोई सो रुपे में आपका भाग्य बता देगा? कमाल करते हैं यदि कोई कल बता सकता होता तो वो तो संसार का सबसे किंती रेक्ती हो जाता है नहीं हुआ है और सब कुछ लिखा हुआ है अरे तो फिर जीवन का मतलब क्या बचा? और सब कुछ लिखा ही हुआ है यदि लिखा ही हुआ है कि बुद बुद बनेंगे तो उसमें बूत की credit क्या और फिर बूत को पुझना क्यों उनके भाग्य में ही था बूत बनना उसमें पुझने की बात कहां से आ गई और यदि सब कुछ लिखा ही हुआ है तो दाउत के भाग्य में था दाउत बनना फिर उसको मरने मारने और गाली देने की बात कहां से आ गई सो मनुश्य यहाँ पर कर्मों से अपना जीवन बना रहा है और कर्मों के अनुसार पा रहा है और खो रहा है यहाँ पर कोई भविश्य लिखा हुआ नहीं है मनुश्य कर्मों से अपना भविश्य बना रहा है और बिगाट रहा है इसलिए इन बेकार की बातों में खुद न उलजें और मुझे तो बिल्कुल दूर रखें क्योंकि ऐसे लोगों की दुकाने बंद करवाएंगे तो गरीब लोग जी सकेंगे वरना विचारों की छोटी सी कमाई में से भी ये लोग बड़ा बड़ा हिस्सा ले जाते खोटी खोटी बाते करके उससे बचना है सबको इस देश के गरीबों को बचाना है सो कम से कम आप जैसे समझद्यार व्यक्ती ऐसी बाते न करें थेंक यू वेरी मच सथी जीवन से संबंधित विबगत जाते विचेंड़ां विचेंगेशे बाते करना है अभिन विश्यों पर उनके द्वारा दिये गए लेक्चर्ज वा वर्क्शॉप्स एपिक चानल पर देखें। हर रविवार सुभा दस बजे तथा हर शनिवार रात ग्यारा बजे।